नमस्कार, आज की इस खास पेशकश में मैं ऐश्वर्या शिंदे आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। राज्यसभा चुनाव के नतीजों को एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने चमत्कार बताया है। तो हिंगोली जिले के कलमनुरी तहसील के तोंडापुर की जिला परिषद शाला में अतिरिक्त पीरियड लेने के नाम पर छात्राओं से अश्लील हरकत करने का मामला सामने आया है। वहीं मुंबई समेत ठाणे और नवी मुंबई के कुछ हिस्सों में आज प्री मानसून की बारिश हुई। इससे लोगों ने उमस भरी गर्मी में राहत की सांस ली। तो उधर औरंगाबाद में तनावपूर्ण शांति बनी हुई है। प्रशासन ने कानून अपने हाथ में लेने वालों को सीधी चेतावनी दी है। इस बीच केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने प्रमुख इस्पात निर्माता जेएसडब्ल्यू स्टील के महाराष्ट्र के तटीय जिले रायगढ़ स्थित अहम संयंत्र को आतंकवाद रोधी सुरक्षा कवच प्रदान करने के लिए 70 से अधिक सशस्त्र कर्मियों की एक टुकड़ी तैनात कर दी है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
राज्यसभा चुनाव के नतीजों को एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने चमत्कार बताया है। उन्होंने कहा कि चमत्कार इसीलिए हुआ क्योंकि बीजेपी के देवेंद्र फडणवीस निर्दलीय उम्मीदवारों को अपने पक्ष में करने में कामयाब रहे। हालांकि इससे सरकार की स्थिति प्रभावित नहीं होगी। शरद पवार ने कहा कि इन नतीजों से मुझे आश्चर्य नहीं हुआ। कांग्रेस, शिवसेना, एनसीपी को कोटा के अनुसार वोट मिला है। सिवाय एनसीपी के प्रफुल्ल पटेल को जिन्हें अतिरिक्त वोट मिला है, वो वोट एमवीए से नहीं है, ये दूसरी तरफ से आया है। शिवसेना के संजय पवार के राज्यसभा चुनाव हारने और भाजपा के धनंजय महाडिक के विजयी होने के बाद पार्टी नेता संजय राउत ने भाजपा पर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी ने शिवसेना का एक वोट अयोग्य घोषित कराने के लिए निर्वाचन आयोग पर दबाव बनाया, इसलिए भाजपा की जीत उतनी बड़ी नहीं है जितना बताया जा रहा है। शिवसेना के दूसरे उम्मीदवार ने पहली प्राथमिकता वाले अधिक मत प्राप्त किए हैं। राउत ने स्वयं राज्यसभा की एक सीट पर जीत हासिल की। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता है कि भाजपा के प्रत्याशी ने विजय हासिल की है। पहली प्राथमिकता वाले 33 मत पवार को मिले हैं। महाडिक को पहली प्राथमिकता वाले 27 मत प्राप्त हुए हैं। वहीं दूसरी प्राथमिकता वाले मतों के आधार पर जीते हैं। बता दें कि महाराष्ट्र से कड़े मुकाबले में भाजपा के पीयूष गोयल, अनिल बोंडे और महाडिक राज्यसभा चुनाव में विजयी हुए हैं। हिंगोली जिले के कलमनुरी तहसील के तोंडापुर की जिला परिषद शाला में अतिरिक्त पीरियड लेने के नाम पर छात्राओं से अश्लील हरकत करने का मामला सामने आया है। यह हरकत प्रभारी मुख्याध्यापक ने की है। जानकारी मिलते ही ग्रामीणों ने उनकी जमकर पिटाई की और फिर पुलिस को सौंप दिया। बताया जा रहा है कि कलमनुरी तहसील के तोंडापुर जिला परिषद शाला में सातवीं तक कक्षाएं है। प्रभारी मुख्याध्यापक भगवान अवचार ने कुछ दिन पहले पांचवीं से सातवीं तक की अतिरिक्त कक्षा लेने की जानकारी दी, लेकिन अतिरिक्त कक्षा लेने के नाम पर प्रभारी मुख्याध्यापक अवचार ने छात्राओं के साथ अश्लील हरकतें करनी शुरू कर दी। भनक लगी तो ग्रामीणों ने अपने आपस में तय किया कि पहले इसकी पुष्टि जरूरी है। इसके लिए उन्होंने गुप्त तरीके से प्रभारी मुख्याध्यापक पर नजर रखनी शुरू कर दी।
कल सुबह 11 बजे जैसे ही प्रभारी मुख्याध्यापक अवचर ने एक छात्रा को कक्षा से सटे दूसरे कमरे में बुलाया, ग्रामीण वहां धमक गए। ग्रामीणों को देख प्रभारी मुख्याध्यापक अवचार घबरा उठे। ग्रामीणों ने पहले उनकी जमकर पिटाई की, उसके बाद अखाड़ा बालापुर पुलिस को जानकारी दी। अखाड़ा बालापुर पुलिस थाने के सहायक पुलिस निरीक्षक पंढरीनाथ बोधनापोड़, जामदार शेख बाबर, प्रभाकर भोंग, गजानन मुटकुले मस्के ने तुरंत तोंडापुर में जाकर प्रभारी मुख्याध्यापक को हिरासत में लिया। मुंबई समेत ठाणे और नवी मुंबई के कुछ हिस्सों में शनिवार को प्री मानसून की बारिश हुई। इससे लोगों ने उमस भरी गर्मी से राहत की सांस ली। कई जगह पेड़ गिरने की घटनाएं भी हुई। इस दौरान रास्ता बंद होने से लोगों को परेशानी का सामना भी करना पड़ा। ठाणे जिले के माजीवाड़ा क्षेत्र के लोढ़ा पैराडाइज में तेज हवाओं और भारी बारिश के कारण एक पेड़ उखड़कर उसके पास खड़े टेम्पो वाहन पर गिर गया। हालांकि किसी के घायल होने की सूचना नहीं है, लेकिन पिछले 24 घंटों में जिले में पेड़ उखड़ने की छह घटनाएं सामने आई हैं। आईएमडी मुंबई ने कहा है कि अगले तीन चार घंटों के दौरान ठाणे, रायगढ़, पालघर, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, मुंबई के अलग अलग स्थानों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेगी। साथ ही बिजली और मध्यम से तेज बारिश के साथ गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। मानसून के दौरान किसी भी आपदा से निपटने के लिए ठाणे जिला प्रशासन ने एक्शन प्लान तैयार किया है। जिले में बाढ़ जैसी स्थितियों से निपटने के लिए पांच ऑटोमेटिक नाव सहित कुल उनहत्तर नावों को उपलब्ध कराया गया है। इन नावों को मनपा प्रशासन, नपा प्रशासन और तहसील प्रशासन के पास रखा गया है। विभाग ने इस साल बारिश सामान्य रहने का अनुमान जताया है। साथ ही चेताया है कि रेनफॉल के पैटर्न में बदलाव हो रहा है। ये बदलाव स्थानीय स्तर पर भी देखा जा रहा है। औरंगाबाद में तनावपूर्ण शांति बनी हुई है। प्रशासन ने कानून अपने हाथ में लेने वालों को सीधी चेतावनी दी है। बता दें कि पैगंबर मोहम्मद के बारे में कथित विवादास्पद टिप्पणी के मामले में निलंबित भाजपा प्रवक्ता नुपुर शर्मा और उनके सहयोगी रहे नवीन जिंदल के विरुद्ध कार्रवाई की मांग करते हुए कल शुक्रवार को एक समुदाय के लोग जुमे की नमाज के बाद सड़कों पर उतर पड़े। संभागीय आयुक्त कार्यालय के समीप दिल्ली गेट इलाके में प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों को संबोधित करते हुए एआईएमआईएम सांसद इम्तियाज जलील ने कहा कि उन लोगों को दंडित करने के लिए एक कानून बनाने की जरूरत है जो धार्मिक भावनाएं आहत करते हैं। हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने इस कानून के बारे में संसद में अपनी आवाज उठाएंगे या हम सड़कों पर उतरेंगे, पूरी ताकत से इस मुद्दे पर संघर्ष करेंगे। आज सरकार ने कतर और कुवैत की ताकत देखी है। शर्मा और जिंदल की टिप्पणियों से दुनिया भर में मुसलमान नाराज है और ये गुस्सा इसलिए भी है कि सरकार दस दिन तक शांत रही तथा जब दूसरे देशों ने ऐतराज किया तब उसने कदम उठाया। किसी को भी अन्य धर्म के अनुयायियों की धार्मिक भावनाएं आहत करनी नहीं चाहिए। इस मामले में कार्रवाई की जानी चाहिए तथा कड़ा संदेश दिया जाना चाहिए। बता दें कि भाजपा ने एक टीवी बहस के दौरान पैगंबर के बारे में कथित आपत्तिजनक टिप्पणी करने को लेकर नुपुर शर्मा को निलंबित कर दिया है, जबकि जिंदल को ऐसी ही टिप्पणी ट्वीट करने के बाद पार्टी से निकाल दिया गया है।
केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ ने प्रमुख इस्पात निर्माता जेएसडब्ल्यू स्टील के महाराष्ट्र के तटीय जिले रायगढ़ स्थित अहम संयंत्र को आतंकवाद रोधी सुरक्षा कवच प्रदान करने के लिए सत्तर से अधिक सशस्त्र कर्मियों की एक टुकड़ी तैनात कर दी है। सीआईएसएफ के एक प्रवक्ता ने बताया कि जिले के डोलवी गांव में स्थित संयंत्र की सुरक्षा का जिम्मा अर्धसैनिक बल की टुकड़ी के हवाले करने के लिए समारोह का आयोजन किया गया। केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से मंजूरी दिए जाने के बाद संयंत्र को ये सुरक्षा कवच मिला है। इस सुरक्षा कवच पर आने वाला खर्च कंपनी वहन करेगी। प्रवक्ता ने कहा कि जेएसडब्ल्यू डोलवी भारत की आर्थिक राजधानी मुंबई के करीब स्थित है और ये न सिर्फ आसपास के क्षेत्रों में बल्कि देश के आर्थिक विकास में अहम भूमिका निभाती है। तटीय क्षेत्र से संयंत्र की निकटता की वजह से इसे विभिन्न प्रकार के खतरे हैं और इसके मद्देनजर जेएसडब्ल्यू डोलवी की सुरक्षा अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अहम संयंत्र राष्ट्र की अर्थव्यवस्था में योगदान दे रहा है। प्रवक्ता ने कहा कि सत्तर से अधिक कर्मियों की एक सशस्त्र टुकड़ी 1500 एकड़ में फैले परिसर और उसके कर्मचारियों को सुरक्षा प्रदान करेगी और टुकड़ी के अगुवाई बल के एक निरीक्षक स्तर के अधिकारी करेंगे। इस संयंत्र की मुंबई से सड़क मार्ग से दूरी करीब 80 किलोमीटर है, जबकि गेटवे ऑफ इंडिया से समंदर के रास्ते ये तकरीबन 36 किलोमीटर दूर है। मालूम हो कि जेएसडब्ल्यू स्टील 13 अरब डॉलर के जेएसडब्ल्यू समूह का हिस्सा है। ये निजी क्षेत्र का तेरहवां प्रतिष्ठान है जिसे सीआईएसएफ सुरक्षा मुहैया करा रहा है।
निलंबित बीजेपी प्रवक्ता नुपुर शर्मा और नवीन जिंदाल की कथित विवादित टिप्पणी को लेकर झारखंड की राजधानी रांची में कल हुए उपद्रव के बाद से बाजार बंद है। तो पश्चिम बंगाल में हावड़ा के पंचला बाजार में पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच आज भी झड़प हुई। वहीं उत्तर प्रदेश सहित देश के अन्य हिस्सों में जुम्मे की नमाज के बाद हुई हिंसा पर काशी धर्म परिषद ने बैठक कर घटना की निंदा करते हुए नाराजगी जताई है। इस बीच मध्य प्रदेश के उज्जैन में अज्ञात शख्स द्वारा सोशल मीडिया पर रैली निकालकर उज्जैन बंद की अफवाह फैलाई गई। पुलिस व प्रशासन ने संवेदनशील इलाकों में अतिरिक्त पुलिस फोर्स तैनात कर अलर्ट जारी कर दिया है। तो उधर राज्यसभा चुनाव में हरियाणा और महाराष्ट्र में बीजेपी ने कांग्रेस पर दो शून्य से सीधी जीत दर्ज की। हरियाणा में कांग्रेस की भारी फजीहत हुई। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
निलंबित बीजेपी प्रवक्ता नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल की कथित विवादित टिप्पणी को लेकर झारखंड की राजधानी रांची में जुम्मे की नमाज के बाद हुए उपद्रव मामले में मुकदमा दर्ज किया गया है। रांची के डेली मार्केट, हिंदपीढ़ी और डोरंडा थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है। कई लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है, लेकिन अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। उधर उपद्रव के दौरान जान गंवाने वाले दोनों लोगों के शव को पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया गया है। पुलिस और प्रशासन की मौजूदगी में दोनों शवों का अंतिम संस्कार कराया जा रहा है। रांची पुलिस प्रशासन ने साफ कर दिया है कि शहर में कोई कर्फ्यू नहीं है, केवल उपद्रव वाले इलाकों में धारा 144 लगाई गई है। शहर में पाँच या इससे ज़्यादा लोगों के एक साथ घूमने या एकत्र होने पर पाबंदी है। एहतियातन प्रशासन ने रांची शहर में रात 11 बजे तक इंटरनेट सेवा बंद कर रखी है। पुलिस प्रशासन की ओर से अपील की गई है कि बेहद ज़रूरी काम होने पर ही घर से बाहर निकले। आज सुबह से ही दुकानें बंद है। पुलिस की ओर से इन इलाकों में ज़बरदस्त बैरिकेडिंग की गई है।
आम लोगों की आवाजाही पर रोक लगा दी गई है। रांची मेन रोड पर केवल मीडियाकर्मी और पुलिसकर्मियों की चहलकदमी देखी जा रही है। उपद्रव वाले इलाके में तनाव के हालात बने हुए हैं। पुलिस का कहना है कि जल्द ही उपद्रव में शामिल और इसे उकसाने वालों को अरेस्ट किया जाएगा। इसके लिए जांच प्रक्रिया चल रही है। पश्चिम बंगाल में हावड़ा के पंचला बाजार में पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच आज भी झड़प हुई। भीड़ को तितर बितर करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे। उलुबेरिया सब डिवीजन में सीआरपीसी की धारा 144 को 15 जून तक बढ़ा दिया गया है। हावड़ा पुलिस ने अब तक 70 लोगों को गिरफ्तार किया है। इस बीच भाजपा सांसद और पश्चिम बंगाल भाजपा के उपाध्यक्ष सौमित्र खान ने केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह से हाल के घटनाक्रमों के मद्देनजर राज्य में केंद्रीय बलों को तैनात करने का आग्रह किया है। बता दें कि कोलकाता में शुक्रवार की नमाज के दौरान सैकड़ों लोग नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी की मांग को लेकर पोस्टरों के साथ जमा हुए और कई स्थानों पर सड़क जाम कर दिया। राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने शांति की अपील करते हुए राज्य के मुख्य सचिव से कानून एवं व्यवस्था की स्थिति पर तत्काल जानकारी मांगी है। इस बीच भाजपा ने आरोप लगाया कि उपद्रवियों से सख्ती के साथ निपटने की बजाय ममता बनर्जी उपद्रवियों से निवेदन कर रही है। याद रहे, मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने पैगंबर को लेकर आंदोलन कर रहे लोगों से कल कहा था कि मैं आपका दर्द और गुस्सा समझ सकती हूँ, लेकिन हाथ जोड़कर अपील करती हूँ कि राज्य में सड़कें और रेलवे जाम कर आंदोलन न करें। अगर मुझे मारकर आपका गुस्सा शांत हो जाता है तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ। उत्तर प्रदेश सहित देश के अन्य हिस्सों में जुम्मे की नमाज के बाद हुई हिंसा पर काशी धर्म परिषद ने बैठक कर घटना की निंदा करते हुए नाराजगी जताई। सुदामाकुटी हर तीर्थ में पातालपुरी मठ के पीठाधीश्वर महंत बालकदास की अध्यक्षता में हुई बैठक में काशी के मठों के पीठाधीश्वर संत महंत व सामाजिक कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में सोलह प्रस्ताव पारित किए गए, जिसे सभी अखाड़ा, सभी पंथों के प्रमुखों के साथ सरकार को भेजा जाएगा। बैठक में संतों ने हिंदू देवी देवताओं पर अपमानजनक टिप्पणी करने, फिल्मों में मजाक बनाने वालों को तत्काल जेल भेजने की भी मांग की गई। धर्म परिषद ने मांग की है कि कट्टरपंथियों के खिलाफ सरकार कड़ा कदम उठाए, पथराव व हिंसा के लिए जिम्मेदार व्यक्ति व संस्था पर लगाम लगाते हुए उन्हें बंद करे, उनकी संपत्ति जब्त की जाए। रांची में हनुमान मंदिर में हुई तोड़फोड़ और हमले की भी निंदा की गई। संतों ने बैठक में मांग दोहराई कि ज्ञानवापी पर सच बोलने वाले अफसर बाबा को स्थायी सुरक्षा दी जाए। अफसर बाबा के हमलावरों को गिरफ्तार कर रासुका लगे। अहम मंथन के बाद काशी धर्म परिषद ने ऐलान किया कि वो नुपुर शर्मा के साथ है और वो चाहते हैं कि उन्हें रेप की धमकी देने वालों पर रासुका लगे। जल्द ही संत महात्माओं व नामा साधुओं की संयुक्त बैठक कर आगे की रणनीति तैयार की जाएगी। देश को बचाने के लिए संत भी सड़क पर उतरेंगे।
पैगंबर मोहम्मद को लेकर निलंबित भाजपा नेता नुपुर शर्मा द्वारा दिए गए बयान के बाद बवाल और अफवाहों का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब मध्य प्रदेश के उज्जैन में अज्ञात शख्स के द्वारा सोशल मीडिया पर रैली निकालकर उज्जैन बंद की अफवाह फैलाई गई। पुलिस व प्रशासन ने मामले को गंभीरता से लेते हुए शहर के संवेदनशील इलाकों में अतिरिक्त पुलिस फोर्स तैनात कर अलर्ट जारी कर दिया है। हालांकि शहर काजी से साफ किया गया है कि उज्जैन की बात की सिर्फ अफवाह है। पूर्व भाजपा नेता नुपुर शर्मा की विवादित टिप्पणी के बाद देश के कई इलाकों में हिंसा की खबरें आई तो उज्जैन में भी शहर बंद का फेक मैसेज वायरल होने लगा। अफवाह को गंभीरता से लेते हुए एसएसपी सत्येंद्र शुक्ला ने शहर के संवेदनशील इलाकों में पुलिस फोर्स की तैनाती की। वहीं वो खुद बेगम बाग और तोपखाना जैसे क्षेत्रों में भ्रमण कर निकल पड़े। दरअसल ये मैसेज एक स्थानीय नेता के द्वारा वायरल किया गया था, जिसे लेकर नेता ने माफी भी मांग ली है। इस मैसेज में लिखा था कि शहर की सभी मस्जिदों में जुमे की नमाज पढ़ने के बाद उज्जैन बंद रहेगा और लोग रैली के रूप में कलेक्टर कार्यालय पहुंचकर ज्ञापन सौंपेंगे। दूसरी ओर शहर काजी खलीकुर रहमान ने बताया कि मुस्लिम समाज के लोगों ने किसी प्रकार की रैली अथवा ज्ञापन का कार्यक्रम नहीं बनाया है। किसी ने सोशल मीडिया पर भ्रामक जानकारी डालकर अफवाह फैलाई है। राज्यसभा चुनाव 2022 के नतीजे आ चुके हैं। महाराष्ट्र और हरियाणा में गुरुवार देर रात मतगणना शुरू हो पाई। नतीजों से पहले ही कांग्रेस जश्न में डूब चुकी थी। कई पदाधिकारी जिनके वेरीफाइड ट्विटर हैंडल्स है, ट्वीट करके अजय माकन को हरियाणा से जीत की बधाई देने लगे थे। मगर जैसे जैसे रात से सुबह होनी शुरू हुई, कांग्रेसियों के चेहरे लटकते चले गए। तड़के पौने तीन बजे कांग्रेस विधायक भारत भूषण बत्रा की बाइट रिलीज की जाती है। बत्रा बता रहे होते हैं कि बेहद कम अंतर से अजय माकन हार गए हैं। मतलब बीजेपी वहां से कार्तिकेय शर्मा को जिताने में कामयाब रही। बीजेपी ने ऐसे ही धोबी पछाड़ महाराष्ट्र में कांग्रेस के सत्ताधारी गठबंधन को भी दी। राज्य की छह सीटों में तीन पर महाविकास आघाड़ी और तीन पर बीजेपी जीती। छठी सीट पर शिवसेना के साथ सीधी लड़ाई थी, मगर बीजेपी की धनंजय महादिक ने संजय पवार को मात दे दी। संजय पवार बनाम धनंजय महादिक के नतीजों में बीजेपी के पक्ष में दस ऐसे वोट पड़े जिनकी उसे भी उम्मीद नहीं थी। कुल मिलाकर हरियाणा और महाराष्ट्र में बीजेपी ने कांग्रेस पर दो बाई शून्य से सीधी जीत दर्ज की है। हालांकि शायद रात बहुत हो गई थी, इसलिए जीत वाले प्रीमेच्योर ट्वीट डिलीट नहीं हो पाए। बहुत सारे कांग्रेसियों के बधाई संदेश अब ट्विटर पर मौजूद है। कांग्रेस के लिए सबसे शर्मनाक परिस्थितियां हरियाणा में बनी। वहां बीजेपी ने पूर्व कांग्रेस मंत्री विनोद शर्मा के बेटे कार्तिकेय शर्मा को समर्थन दिया था। उनका मुकाबला कांग्रेस के अजय माकन से था।
रूसी राष्ट्रपति पुतिन ने कहा है कि रूस के पास न केवल भारत और चीन बल्कि लैटिन अमेरिकी व अफ्रीकी देशों के साथ साझेदारी कायम करने का अवसर है, इसीलिए रूस जैसे देश को घेरना असंभव है। तो यही भी कहा जा रहा है कि अपने सैन्य अधिकारियों से चर्चा के दौरान पुतिन का स्वास्थ्य अचानक बिगड़ गया। जांच के बाद डॉक्टरों ने उन्हें लंबे समय तक पब्लिक में न जाने की सलाह दी है। वहीं चीन ने ताइवान को लेकर अमेरिका को युद्ध की चेतावनी दी है। तो उधर अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने सिंगापुर में चल रहे शांगरी-ला डायलॉग में चीन पर निशाना साधा और कहा कि भारत की बढ़ती ताकत ही हिंद प्रशांत क्षेत्र में स्थिरता लाएगी। इस बीच अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी में ईरान की निंदा वाले प्रस्ताव से भारत दूर रहा।
दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर अमेरिका समेत पश्चिमी देशों ने व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। रूस के खिलाफ अनेक देश अब तक कई सारे प्रतिबंध लगा चुके हैं। हालांकि इससे रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को कोई फर्क नहीं पड़ा। अब खबर है कि पुतिन ने भारत और चीन का नाम लेकर अमेरिका पर तंज कसा है। पुतिन ने कहा है कि रूस के पास न केवल भारत और चीन बल्कि लातिन अमेरिका व अफ्रीकी देशों के साथ साझेदारी कायम रखने का अवसर है, इसलिए रूस जैसे देश को घेरना असंभव है। विश्व के ताकतवर देशों में से एक रूस के राष्ट्रपति ने मॉस्को में देश के युवा उद्यमियों के साथ हुई बैठक के दौरान यह बात कही और बात बात में ही अमेरिका पर उन्होंने तंज कस दिया। उन्होंने कहा कि यह दुनिया बड़ी और विविध है। आपने अभी चीन और भारत का जिक्र किया। चीन और भारत ही क्यों, लातिन अमेरिका भी इसमें शामिल है। इसी क्रम में उन्होंने दावा किया कि रूस अपने लक्ष्य को लेकर एकदम अडिग है। पुतिन ने युवा उद्यमियों को अपने व्यवसाय का विस्तार करने और घरेलू उत्पादकता को बढ़ाने का आह्वान किया। बता दें कि अमेरिका और अन्य पश्चिमी देशों ने रूस पर प्रतिबंध लगाकर राष्ट्रपति पुतिन को नाराज करने का काम किया है। इन सब बातों को देखते हुए रूस ने यूक्रेन में जंग को खत्म नहीं करते हुए इसे और अधिक बढ़ाने का फैसला किया है और उसका असर पूरी दुनिया पर पड़ रहा है। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के स्वास्थ्य से जुड़ी एक और खबर आई है। कहा गया है कि अपने सैन्य अधिकारियों से चर्चा के दौरान पुतिन का स्वास्थ्य अचानक बिगड़ गया। जांच के बाद डॉक्टरों ने उन्हें लंबे समय तक पब्लिक में न जाने की सलाह दी है। बताया जा रहा है कि सैन्य सलाहकारों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान पुतिन गिरते गिरते बचे हैं। दोबारा जब खड़े हुए तो भी बीमारी और कमजोरी के कारण चक्कर आना महसूस हुआ। गौरतलब है कि सूत्र काफी पहले से ही पुतिन के कैंसर और पार्किंसन से जुड़ी बीमारी को लेकर दावा करते रहे हैं। हालांकि नए दावों को सत्यापित नहीं किया जा सकता, लेकिन बार बार पुतिन के खराब स्वास्थ्य से जुड़ी कई थ्योरी आती रही है। कई तस्वीरों से भी उनके बीमार होने का अंदाजा लगाया जाता रहा है। कई बार वह असहज दिखे हैं। चैनल ने दावा किया कि इसके बाद पुतिन ने वार्षिक डायरेक्ट लाइन लाइव प्रसारण को स्थगित करने के लिए कहा। डायरेक्ट लाइन में पुतिन आम रूसियों के साथ बात करते हैं और उनके सवालों का जवाब देते हैं। हर साल यह जून के अंत या जुलाई की शुरुआत में होता है, लेकिन बिना किसी अगली तारीख के कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया। अगर पुतिन का स्वास्थ्य स्थिर रहा तो अगस्त में डायरेक्ट लाइन हो सकती है। पिछले पाँच सालों में से चार बार डायरेक्ट लाइन ब्रॉडकास्ट जून में होता रहा है। चीन ने ताइवान को लेकर अमेरिका को युद्ध की चेतावनी दी है। चीन ने कहा है कि ताइवान उसका हिस्सा है, उसके जरिए चीन को नियंत्रित करने की कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। सख्त लहजे में चीन ने युद्ध की भी चेतावनी दे दी। चीन के रक्षा मंत्री ने अमेरिकी रक्षा मंत्री से दो टूक कहा है कि वह ताइवान को लेकर युद्ध शुरू करने से भी पीछे नहीं रहेंगे। चीन और अमेरिका के रक्षा मंत्रियों की पहली फेस टू फेस मुलाकात तनावपूर्ण देखने को मिली। सिंगापुर में शांगरी ला डायलॉग के दौरान अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन और चीन के रक्षा मंत्री वेई फेंगे की पहली मुलाकात हुई। इस मुलाकात में चीन ने ताइवान को लेकर धमकी दी। उन्होंने कहा, अगर किसी ने ताइवान को चीन से अलग करने की कोशिश की तो चीन की सेना युद्ध शुरू करने से भी पीछे नहीं हटेगी।
भले ही इसका परिणाम चाहे जो हो। चीन के मंत्री ने यह कसम भी खाई कि चीनी सेना ताइवान की स्वतंत्रता किसी भी साजिश को कुचलने का काम करेगी और देश को एक रखने की दृढ़ता को कायम रखेगी। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि ताइवान चीन का है और इसके जरिए चीन को घेरने की कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। दूसरी तरफ अमेरिकी रक्षा विभाग ने बताया कि ऑस्टिन ने चीन के रक्षा मंत्री से कहा है कि चीन को ऐसी किसी भी कार्रवाई से बचना चाहिए जो ताइवान को अस्थिर करे और अगर ऐसा होता है तो अमेरिका अपने सिद्धांतों से कतई समझौता नहीं करेगा। अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने सिंगापुर में चल रहे शांग्रीला डायलॉग में चीन पर निशाना साधा। साथ ही उन्होंने कहा कि भारत की बढ़ती ताकत हिंद प्रशांत क्षेत्र में स्थिरता लाएगी। लॉयड ऑस्टिन ने कहा कि चीन लगातार भारत समेत एशिया के अन्य देशों के खिलाफ आक्रामक रुख अपना रहा है। इससे सिर्फ तनाव बढ़ेगा। ताइवान और दक्षिण चीन सागर के क्षेत्र में चीन की नौसेना का बढ़ता प्रभाव एक चिंता का विषय है। शांग्री-ला डायलॉग में ऑस्टिन ने कहा कि हम नई क्षमताओं को विकसित करने के लिए मेहनत कर रहे हैं। इनमें मानव रहित विमान, लॉन्ग रेंज मिसाइल और रडार शामिल है। ये आक्रामकता को रोकने में मदद करेंगे। हम उच्च ऊर्जा वाले लेजर हथियारों का प्रोटोटाइप बनाने की ओर बढ़ रहे हैं, जो मिसाइलों को तबाह कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हमारी क्षमताएं मित्र राष्ट्रों की मदद करेगी। इस दौरान ऑस्टिन ने विशेष तौर पर भारत का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि भारत की बढ़ती सैन्य क्षमता और तकनीकी कौशल हिंद प्रशांत क्षेत्र की स्थिरता के लिए जरूरी है, क्योंकि चीन लगातार पूर्वी और दक्षिणी चीन सागर की ओर अपनी ताकत बढ़ा रहा है। पश्चिम में भी वह भारत के साथ लगती सीमा पर अपनी ताकत बढ़ा रहा है। ऑस्टिन ने कहा कि हम कोल्ड वॉर की तरफ नहीं बढ़ना चाहते और न ही किसी तरह का एशियन नाटो बना रहे हैं। हम सिर्फ यहाँ स्थिरता चाहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी में ईरान की निंदा वाले प्रस्ताव से भारत दूर रहा। पाकिस्तान और लीबिया की तरह भारत ने भी वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी में ईरान को उसके परमाणु सुरक्षा मुद्दों के लिए निंदा करने का प्रस्ताव पारित किया गया था। अमेरिका, यूके, फ्रांस और जर्मनी की ओर से ड्राफ्ट किए गए प्रस्ताव के समर्थन में 30 वोट पड़े। अमेरिका ने कहा कि ईरान ने तीन अघोषित स्थलों पर यूरेनियम कणों को तकनीकी रूप से विश्वसनीय स्पष्टीकरण प्रदान नहीं किया है। हालांकि ईरानी अधिकारियों ने रिपोर्टों को खारिज कर दिया। रूस और चीन ने प्रस्ताव के खिलाफ मतदान किया। वोटिंग ऐसे वक्त में हुई जब वहां के विदेश मंत्री भारत में मौजूद थे। वोटिंग से दूर रहकर भारत का महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर अमेरिका से मतभेद का यह ताज़ा उदाहरण माना जा रहा है। इस बीच वियना स्थित अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने यह कहकर तनातनी बढ़ा दिया कि ईरान अपनी परमाणु सुविधाओं से 27 निगरानी कैमरे हटा रहा है और यह कदम 2015 के ईरान परमाणु समझौते को पुनर्जीवित करने की संभावना के लिए घातक झटका होगा। दूसरी तरफ ईरानी अधिकारियों ने रिपोर्ट्स को खारिज कर दिया। उन्होंने जोर देकर कहा कि ईरान ने किसी भी तरह की गुप्त और अपंजीकृत परमाणु गतिविधियों को अंजाम नहीं दिया।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।